आज हम अपने कुलदीप दीदी को यहाँ ये सैन फ्रांसिस्को अनुभूति जूम पर स्वागत करते हैं। दीदी यहाँ पूरे यूएसए से लोग आते हैं यही जूम पर, सारे यूएसए वाले, न सिर्फ यूएसए भारत से भी आते हैं। तो उन सब के बीच में सबसे पहले दीदी को फ्लावर से स्वागत करती हूँ मैं। गार्डन का फ्लावर है। दीदी आप अनुभूति आए थे, हाँ?
यस।
हमको अच्छे से याद है, आपने अपना अनुभव शेयर किया था, है ना? कैसे छोटे बच्चे थे आप, ज्ञान में आए, आपके पिताजी एक बाइसाइकिल पर बिठा करके आप सभी को सेंटर पर ले जाते थे और बाइसाइकिल के आगे जो टोकरी होती उसमें आपको बिठा देते थे। <laughs> दीदी का वो सौभाग्य है जो बचपन से बाबा के बन गए। मैं ये देखती हूँ कि दीदी, दीदी के अंदर जो पवित्रता है, शुद्धता है, एक बाबा दूसरा न कोई, जो सच्ची दिल है, है ना? दीदी के दिल में एक बाबा और सेवा के सिवाय कुछ भी नहीं है। इसलिए बाबा ने दीदी को बड़े-बड़े ऑफिसर, गवर्नर के लेवल से कईयों की सेवा के लिए निमित्त बनाया है। और इतना सुंदर जो शांति सरोवर रिट्रीट सेंटर है, तो बाबा ने उनको निमित्त बनाया है। तो कई सेवा के लिए हमारे दीदी निमित्त है। अगर सुनाऊं तो मुरली भी <laughs> का टाइम भी चला जाएगा। तो दीदी का दिल से हम स्वागत करते हैं। तो दीदी जी आज के दिन हमें मुरली सुनाएँगे और उसके बाद बड़ी दीदी के साथ उनका कई अनुभव है, ब्रह्मा बाबा के साथ भी है, सभी दादियों के साथ है। तो दीदी अपना अनुभव हमारे साथ शेयर करेंगे। तो स्वागत दीदी, ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।
थैंक यू हेमा बहन, आपने सभी के बीच परिचय कराया।
Thank you.
तो यू यूएसए फैमिली और जो भी चारों तरफ के भाई बहनें हैं, तो आज का दिन यज्ञ के इतिहास में बहुत बहुत महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि आज हमारी परम आदरणीय परम श्रद्धेय त्याग तपस्या की मूर्ति मनमोहिनी दीदी जी का चालीसवां स्मृति दिवस है और मुझे सौभाग्य मिला है कि मैं आपके सन्मुख बाबा की मुरली भी और साथ-साथ दीदी के साथ के अनुभव भी शेयर करने के लिए आज आपके बीच में आई हूँ। तो आज बाबा ने दीदी की ही विशेषता को लेकर पहले बताया है कि पढ़ाई में कभी थकना नहीं, हमने देखा दीदी भले कितनी भी आयु में बड़ी थी, लेकिन पढ़ाई पर बहुत एक्यूरेसी और स्टूडेंट लाइफ में हमेशा उनको देखा, क्लास में सबसे पहले आकर बैठते थे। एक चेयर होती थी, दीदी पेन और डायरी लेकर के आते थे। मुरली सुनते सुनते दीदी मुरली में से प्रश्न और उत्तर निकालते थे। फिर सारा दिन सबके साथ उसी मुरली का ही मनन चिंतन, या उसमें से दीदी कई बार कहती चलो बैडमिंटन खेलेंगे, तो प्रश्न दीदी पूछते थे, हमें उत्तर देना होता था। तो आज भी बाबा ने अपने प्रवृत्ति वाले बच्चे जो ट्रस्टी हैं, जिनको बाबा बहुत दिनों से मुरली में याद कर रहे, तो ट्रस्टी की परिभाषा भी बाबा ने आज बताई। ट्रस्टी वो है जो सब कुछ बाबा को अर्पित कर देते हैं, फिर वो कहीं भी रहे वो बाबा के यज्ञ की पालना लेते। तो आप सभी ट्रस्टीज को देख करके बहुत बहुत हर्ष हो रहा है। तो आज 28 जुलाई के बाबा के मधुर महावाक्य सुनेंगे। मीठे बच्चे, तुम्हें पढ़ाई में कभी भी थकना नहीं है, अथक बनना है। अथक बनना अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना है ना। तब तक हमें पढ़ना है जब तक कि हमारी कर्मातीत अवस्था हो जाए, तो थकना नहीं है तब तक। बाबा ने प्रश्न पूछा है, तुम बच्चों ने अभी कौन सी प्रतिज्ञा की है और क्यों? कौन सी प्रतिज्ञा की है और क्यों की है इस समय? उत्तर, तुमने प्रतिज्ञा की है कि किसको भी हम दुख नहीं देंगे, है ना। बाबा के सामने सबकी प्रतिज्ञा है ना, हम मनसा वाचा कर्मणा कभी भी किसी को दुख नहीं देंगे, सबको सुख का रास्ता बताएंगे। दूसरा प्रश्न बाबा ने बच्चों से पूछा है, किन बच्चों की पालना यज्ञ से होती है? उत्तर, जो अपने को ट्रस्टी समझते हैं, अर्थात पूरा दिल से सब कुछ सरेंडर करते हैं। एक होता है ऊपर ऊपर से बोलना, बाबा ये सब तेरा है, अंदर तो मेरापन है, लेकिन बाबा कहते जो सच्चे दिल से सब कुछ सरेंडर करते हैं वो रहते भी गृहस्थ व्यवहार में हैं, धंधा भी करते हैं, लेकिन ट्रस्टी हैं। तो जैसे कि शिव बाबा के खजाने से खाते हैं। आज मुरली में गीत है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। बच्चों को बाप मिला और अब अनुभव से कहते हैं कि बरोबर कांटे से फूल और कोई बना नहीं सकते। भारत दैवी फूलों का परिस्तान था, अभी तो कांटों का जंगल है। तुम बच्चे अभी जो सुनते हो वो महावाक्य सुनते हो, है ना। महावाक्य माना सुनाने वाला भी ऊंचे से ऊंचा है, सुनने वाले भी महान बन जाते। इसीलिए बाबा के जो हम महावाक्य सुनते उसको महावाक्य कहा जाता है। ये सुनाने वाला ऊंच ते ऊंच बाप है ना, उनकी हर एक बात महान है। महान सुख का सागर, महान ज्ञान का सागर, महान शांति का सागर है, सब में महान है बाबा। बच्चे अच्छी रीति समझ चुके हैं। आगे हर बात में कांटे थे, हर एक कर्मेंद्रियों से एक दो को दुख ही देते थे। अब हम खुद ही कर्मेंद्रियों से किसी को दुख ना देने की प्रतिज्ञा करते हैं। जैसे बाप दुख हरता सुख करता है, सुखधाम का ही रास्ता बताता है। लौकिक में भक्ति में क्या कहते, सुख दुख दोनों ही भगवान देते। बाबा कहते मैं दुख भी नहीं देता, सुख भी नहीं देता, परंतु मैं सुख पाने का रास्ता बताता हूँ। जो उस रास्ते पर चलते हैं उनको ही सुख की अनुभूति होती है। ये सब ब्रह्मा कुमार कुमारियां किसकी मत पर चलते हैं? किसकी मत पर हैं हम सभी? श्री मत पर। ब्रह्मा मत भी गाई हुई है। यूं तो सभी कह देते हैं, सभी को कह देते गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु, परंतु गुरु को फिर भगवान नहीं कहा जाता है।
है ना, गुरु से तो ऊंचा है भगवान। उन्हें को देवता कहा जाता है। माता पिता मात पिता भी उनको नहीं कह सकते, ब्रह्मा विष्णु शंकर को मात पिता भी नहीं कह सकते। <clears throat> बाबा ने समझाया लौकिक मात पिता से तो अल्पकाल सुख का वर्षा मिलता है, वो मिलते हुए भी फिर पारलौकिक मात पिता को याद करते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर को तो नहीं याद करेंगे, उनको मात पिता नहीं कहेंगे, वे तो सूक्ष्म वतनवासी है ना। उनको ब्रह्मा देवताय नमः, विष्णु देवताय नमः कहते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर को देवताय नमः कहकर याद करते हैं। इतने सब बच्चे किसको भी मात पिता कह नहीं सकते। स्वर्ग में लक्ष्मी नारायण को भी सब मात पिता नहीं कह सकते, केवल उनके बच्चों के वो मात पिता हैं। ये पारलौकिक मात पिता के लिए गाते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुमरी कृपा से सुख घनेरे। बहुत करके आशीर्वाद कृपा बहुत मांगते हैं। अभी तुम बच्चे जानते हो बेहद का बाप कैसे आशीर्वाद अथवा कृपा करते हैं। ऐसे तो नहीं कहते हैं आयुष्मान भव, चिरंजीवी भव। बाप तो आकर सहज राज योग और ज्ञान की शिक्षा देते हैं। आशीर्वाद व कृपा भक्ति मार्ग में ढेर देते हैं एक दो को। अच्छी दृष्टि रखना, दया दृष्टि रखना सो तो है। बाबा कहते नहीं, बाबा कहते परम पिता परमात्मा के सिवाय तो कोई नहीं रख सकता अच्छी दृष्टि या दया दृष्टि, कृपा दृष्टि। ऐसे भी नहीं देखने से कोई देवता बन जाते हैं। भक्ति में तो क्या सोचते हैं, भगवान का दर्शन हो जाए, देवताओं का दर्शन हो जाए तो हम तर जाएंगे। तो देवता को देखने से कोई देवता नहीं बन सकते। नहीं, यहाँ तो पाठशाला है, पाठशाला में पढ़ना होता है ना, पाठशाला में पढ़ना होता है। अभी तुम जानते वो निराकार इस साकार तन में आए हैं, मम्मा बाबा दादा।
ये क्या हुआ? हम्म, सबको मिलाकर क्या कहेंगे? मम्मा बाबा दादा, ये कुटुंब हुआ ना, ईश्वरीय परिवार। हमारा कितना बड़ा है ईश्वरीय परिवार, देखो सारी दुनिया में फैला हुआ है। हाँ, बाबा का ईश्वरीय परिवार। इतनी बड़ी पाठशाला थोड़ा शहर से दूर होनी चाहिए। यहाँ भी देखो शहर से कितना दूर है, कितना सन्नाटा लगा हुआ है, क्योंकि हमें तो चाहिए ही शांति। हमको जाना है शांति धाम। जब बाबा पांडव भवन में आए तब तो बहुत वहां सन्नाटा था, कोई आसपास थे ही नहीं, है ना। तो बाबा कहते शांति के लिए एकांत का स्थान चाहिए, शांति का, क्योंकि हमें याद रखना है हमें कहाँ जाना है, शांति धाम। तो आवाज अच्छा नहीं लगता है। शांति धाम किसको कहा जाता है ये अब तुम समझते हो। आत्मा तो है ही शांत स्वरूप, मन को शांति चाहिए, ऐसे नहीं कह सकते। आत्मा में ही मन बुद्धि है ना। आत्मा शरीर अलग अलग है। नाक कान आदि को शांति नहीं चाहिए। किसको चाहिए शांति? शांति चाहिए आत्मा को। आत्मा में सारा पार्ट भरा हुआ है, वो इमर्ज तब होता है जब शरीर मिले। आत्मा में सारा खेल भरा है, इतनी छोटी सी आत्मा में कितना बड़ा पार्ट भरा हुआ है। शरीर मिलने से ही वो पार्ट भी बजाएगी, ये भी अभी तुम जानते हो। बरोबर देवी देवता ही जानेंगे। इस समय गाया जाता हीरे जैसा जन्म अमोलक, क्योंकि तुम अभी ईश्वरीय औलाद बने। यह जन्म सबसे मोस्ट वैल्यूबल है। बाबा कहते इस जन्म की तुलना डायमंड से की जाती है। तो ये हमारा जीवन हीरे जैसा अमूल्य जीवन है, इसको ऐसे ही कौड़ियों के पीछे नहीं गंवाना है। कौड़ियां अर्थात बाबा कहते धन कमाने में कई लोग इतने बिजनेस खोल लेते हैं, समेटने में भी फिर तकलीफ होती है, बुद्धि कितना विस्तार में चली जाती। ये सब भूल कर फिर बाबा को याद करना और कठिन हो जाता है। बाबा मम्मा कहते हो ना, अज्ञान काल में जो गाते थे तुम मात पिता हम बालक तेरे, ये किसकी महिमा है ये भी नहीं जानते थे।
तुम प्रैक्टिकल में अभी सुख घनेरे का वर्षा ले रहे हो। अभी समझते हो कि जन्म जन्मांतर शास्त्र पढ़ते भी नीचे ही उतरते आए। यह भी ड्रामा में नोंद है, है ना। नीचे गिरना भी, भक्ति करना भी ड्रामा में नोंद है। भक्ति करनी ही है, ना भक्ति बदलनी है ना ज्ञान बदलना है। भक्ति की तो बड़ी सामग्री है, बैठ वेद शास्त्र अथा है। लिस्ट निकालो तो बहुत बड़ी लिस्ट हो जाएगी। वेद शास्त्र ग्रंथ सारे इकट्ठे करे अगर सभी धर्मों के तो बहुत बड़ी लिस्ट हो जाएगी। सारी दुनिया में क्या क्या कर रहे हैं, कितने मेले मलाखड़े आदि होते। अब बाप कहते बच्चे आधा कल्प भक्ति करते करते थक गए हो, इस पढ़ाई में तो थकने की बात ही नहीं। लौकिक पढ़ाई में तो देखो छोटे छोटे बच्चे, उनके साइज से जड़ा ज्यादा ही उनका बैग का बोझा होता है। फिर इतनी सारी पुस्तकें उठाकर ले जाओ, फिर उनको पढ़ो, उसमें वो थक जाते। बाबा कहते यहाँ तो कोई ना बैग ना बस्ता ना पुस्तकें उठाकर लाना है, सिर्फ बाबा जो हमको सुनाते वो सुनना है और धारण करना है, तो थकने की बात ही नहीं। इसमें तो और ही खुशी होती है, क्योंकि ये पढ़ाई भी है, पढ़ाई के साथ साथ ये कमाई भी है। तो कमाई में थकान नहीं लगती है, उबासी भी नहीं आती है। किसी की दुकान चलती रहे रात दिन तो उसको तो नींद उड़ जाती है। खुशी होती है क्योंकि यहाँ है कमाई। कमाई में कभी उबासी व झुटके नहीं आने चाहिए। क्यों आता है झुटका और उबासी? बाबा वो बता रहे अभी। हाँ, हमारी वीकनेस को देखो बाबा कैसे परखते हैं। धारणा कच्ची है, नॉलेज की वैल्यू का पता नहीं है, तो सुस्ती आती है। अगर याद रहे कौन आया है, कौन हमारे सन्मुख बैठकर पढ़ा रहे हैं, स्वयं भगवान हमारे सामने, शिव बाबा हमारे सामने। आज हमारी कोई दादियां भी आ जाती थी तो हम कैसे भाग भाग कर सेंटरों पर जाते थे ना, दादी आई है, दादी आई, हम आगे जाकर बैठे, कितना ध्यान से सुनते। और स्वयं भगवान आता है, रोज आता है, सहज मिल गया, इसलिए वैल्यू नहीं पता है, तो बाबा कहते सुस्ती आती है उनको। बाप की याद में बैठने से भी बहुत कमाई होती है।
अभी सुस्त आत्माओं को तो मुरली में भी नींद आएगी, तो योग में बैठेंगे तो भी नींद आएगी। बाबा कहते ये दोनों कमाई का ही समय है। अमृत वेले का योग कहो या कोई भी समय हम बाबा को याद करते, कमाई भी होती, पढ़ाई में भी हमारी कमाई समाई हुई है। विवेक कहता है तुमको अथक तो जरूर बनना है। पुरुषार्थ करते अथक अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना है। अब जो पुरुषार्थ करेंगे, माला देखो कितनी छोटी है, प्रजा तो बहुत बनती है। बाप तो पुरुषार्थ कराते रहते, क्या कहते हैं बाबा? फॉलो फादर मदर। बच्चे तो ढेर है ना। प्रजापिता ब्रह्मा के भी एडॉप्टेड बच्चे हैं ना। शिव बाबा के एडॉप्टेड बच्चे नहीं कहेंगे, क्योंकि शिव बाबा तो हमारा अनादि अविनाशी पिता है, हर धर्म की आत्माओं का पिता है। तो एडॉप्ट कौन करता है? ब्रह्मा बाबा हमें शूद्र से ब्राह्मण बनाने के लिए एडॉप्ट करते हैं। शिव बाबा के बच्चे अर्थात आत्माएं तो हो ही। अज्ञान काल में भी शिव बाबा कहते रहते हैं, परंतु शिव बाबा कौन है, उनका क्या पार्ट है, ये कोई भी नहीं जानते। शिव बाबा कहते मेरा भी ड्रामा में पार्ट नूंधा हुआ है, मैं भी अपने पार्ट के समय पर ही आता हूँ, आगे पीछे नहीं आ सकता। ऐसे नहीं जो चाहूं सो करूं, हमारा भी जो पार्ट है वही चलेगा ना। तो बाबा भी ड्रामा के बंधन में बंधा हुआ है। बाबा कई बार कहते मैं भी बांधेला हूँ, क्योंकि हम लोग बाबा को क्या कहते, बुलाया तो हे पतित पावन आओ, पावन बनाओ। फिर बाबा को बहुत सारे अपनी कंप्लेंट सुना करके ये भी कर दो वो भी कर दो। बाबा कहते मैं अपना काम करने आता, बाकी मैं किसी की बीमारी ठीक करना, किसी का बिजनेस ठीक करना या कोई भी प्रॉब्लम को जो भी बाबा सुनाता है मुरली में ही सुनाता है, उसको सोच सुनना है, समझना है और धारण करना है। बाकी बाबा कहते मेरा जो पार्ट मेरे में नोंधा हुआ है वही बजाऊंगा, तुम जो कहोगे वो पार्ट मैं नहीं बजाता हूँ। इसमें कृपा व आशीर्वाद मांगने की भी बात ही नहीं है। कई लोग है ना, बाबा से तो छोड़ो, हम बहनों को भी बोलते हैं हमारे सिर पर हाथ रख दो, कृपा दे दो, आशीर्वाद दे दो, तो मेरी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। बाबा जानते हैं बच्चों की पालना कैसे करनी है। कैसे करता है बाबा? ज्ञान और योग से।
तुम्हारी पालना है ही ज्ञान और योग की। मुझे कहते हैं बाबा क्योंकि रचयिता ठहरा ना, तो जरूर बाबा ही कहेंगे। लौकिक माँ बाप होते हुए भी पारलौकिक बाप को याद करते। अभी तुम जानते हो पारलौकिक माता पिता ऐसे हुए और हमको राजयोग सिखला रहे। हाँ, शरीर निर्वाह तो सबको करना ही है, ऐसे नहीं सब आकर यहाँ बैठ जाओ, अपना अपना बिजनेस भी देखना है, अपनी अपनी गृहस्थी को भी संभालना है। परहेज के लिए ये समझाया जाता है, अपवित्र कोई वस्तु नहीं खानी है, बाकी घर में तो रहना ही है। सरेंडर हो गया ना बाबा, ये सब कुछ आपका है। बाबा का सब कुछ समझकर चलते हैं, वो जो खाते हैं सो यज्ञ का ही है। जो प्रवृत्ति वाले बाबा कहते कि कंप्लीटली सरेंडर कर देते हैं अपने आप को, मन से सब कुछ बाबा का मानकर चलते हैं, वो कहीं भी रहें ऐसा ही समझो हम यज्ञ की पालना में पल रहे हैं, हम बाबा के घर का ब्रह्मा भोजन खा रहे हैं, हम ट्रस्टी हैं, है ना। सब कुछ बाबा को दे दिया तो हम क्या हो गए, ट्रस्टी। हम यज्ञ का खाते हैं, वो तो सतोगुणी ही है। अगर अर्पणमय नहीं है, अपने को ट्रस्टी नहीं समझते, तो फिर वो यज्ञ का भोजन नहीं हुआ, है ना। कई लोग बोलते भी हैं हम अपना खाते हैं, हम क्या यज्ञ का खा रहे हैं क्या, हम तो अपने घर में हम अपना कमाई का पैसे से खाते। बाबा कहते जब आप बाबा के बने, पूरा बलिहार हो गए, सब कुछ मन से बाबा को समर्पित कर दिया, तो आपका क्या रहा? तो यज्ञ का ही हुआ। पहले तो अपने को ट्रस्टी समझना है। मनुष्य कहते भी हैं ईश्वर ही सबको देने वाला है। देवताओं की पूजा करते समझते हैं कि उन्हों द्वारा भी मिलता है, देवता भी देते, भगवान भी देता, और मनुष्य क्या करता है, लेता ही लेता है, देता नहीं है किसी को भी। देवता बनना है तो पहले देने का हाँ, शुरुआत करो कि हमें सबको सुख देना है, प्यार देना है, हाँ, सब कुछ देना है, शक्तियां देनी, गुण दान करना है, और सबको प्यार भरी ईश्वरीय पालना देनी है। अपनी पालना नहीं देनी है, हमको ईश्वरीय स्नेह की पालना देनी है।
तो बाबा कहते हैं सबका दाता एक है। भक्ति मार्ग में हर एक ईश्वर के पास ही इंश्योर करते, समझते भी हैं दूसरे जन्म में मिलेगा। तुम भी सब कुछ बाबा के पास इंश्योर करते, समझते हो ना दूसरे जन्म में मिलेगा। यह शिक्षा मिलती दूसरे जन्म के लिए, जो भी बाबा कहते करने के लिए, ये शिक्षा किस लिए है? फ्यूचर के लिए। अच्छे कर्मों का फल मिलता है, ईश्वर अर्पणम करते हैं। ईश्वर को अर्पण अर्थात इंश्योर करते, वो है इनडायरेक्ट और ये है डायरेक्ट। वो परम पिता परमात्मा को जानते नहीं तो सब कुछ अर्पण भी नहीं कर सकते। यहाँ तो सब कुछ अर्पण करते हैं। बाप कहते अपने को ट्रस्टी समझो, तुम जो खाते हो वो समझो हम शिव बाबा के यज्ञ से ही खाते हैं। संभाल भी करनी होती है, कोई तमोगुणी भोग लगा न सके। घर में हम रहते हैं ना तो संभाल करनी, ऐसे नहीं हमारे कोई भी घर वाले बोले प्याज बनाओ तो बना के दे दिया, हम नहीं खाते बाबा, तो हम मैं भोग बाबा का बनाती हूँ, फिर बहू बेटे को प्याज चाहिए तो उनके लिए भी बना देती। जहाँ बाबा का भोग बनता है वहाँ कोई भी हाँ, शुद्ध भोजन ही बनाना है और कोई रजोगुणी तमोगुणी भोजन वहाँ नहीं पका सकते, है ना। तो हम भी एक बार मैं और हमारे लौकिक माता जी एक अनन्य माता के घर गए, बहुत बीमार थी, तो सामने ब्रह्मा बाबा का फोटो लगा, हमको जाते ही प्याज लहसुन की बास आई। तो यहाँ बनता है तो बोली क्या करूं, बच्चों के लिए नॉन वेज भी पकाना पड़ता है। तो मैंने बोला आज से आप छोड़ दो, या तो ब्रह्मा बाबा का फोटो निकाल दो, क्योंकि बाबा कितनी बात सहन करेगा। हाँ, तो बड़ी दादी भी बोलती थी ब्रह्मा बाबा का फोटो उन्हों को रखना जिनके घर में सब सहमत हैं और सात्विक भोजन बनता है, क्योंकि ये फिर स्मेल बाबा को जाएगी तो अच्छी बात नहीं है। और आप उनको बोलो आप बाहर जाके खाओ, घर में ये सब चीजें नहीं लानी है, या तो आप अपना किचन अलग बनाओ। तो फिर उसने अपने पति को समझा के अपना किचन अलग कर लिया। पुरुषार्थ करना पड़ता है कि जहाँ बाबा का भोग बने वहां हम कोई तामसिक चीज हाँ, नहीं ला सकते। तो बाबा कहते हैं कोई तमोगुणी भोग लगा ना सके, मंदिरों में भी शुद्ध भोग लगता है।
वो वैष्णव ही रहते, विकारी तो सभी हैं, चाहे वैष्णव हो चाहे कोई भी जाति के हो, सभी विकारी हैं। निर्विकारी श्रेष्ठ शरीर यहाँ आए कहाँ से? लक्ष्मी नारायण के श्रेष्ठ शरीर है ना। भ्रष्टाचारी विकारी को कहा जाता। अभी तुम बच्चे समझते हम माता पिता के सन्मुख बैठे, जिनको आधा कल्प पुकारा, आधा कल्प भक्ति करने वाले ही यहाँ आएंगे। जिनकी भक्ति पूरी होती है वही बाबा के पास आते हैं। बहुत तीखी भक्ति करते हैं, तीव्र भक्ति करने वाले ही रियलिटी में बाबा को समझ पाते हैं। तुम बच्चों को फिर तीखा ज्ञान उठाना है, उनका है तीव्र भक्ति और हमें ज्ञान में तीखा बनना है। थोड़े में राजी नहीं हो जाना, थोड़ा सा ज्ञान आ गया तो चूहे को मिली हल्दी की गांठ, अंसारी बन के बैठ गया। हाँ, तो ऐसे थोड़े में नहीं खुश होना है, हमें बेहद में जाना है। कितने पॉइंट्स दी जाती समझाने के लिए, बुढ़िया तो इतना समझ नहीं सकती हैं। उनको फिर बाबा कहते तुम किसको सिर्फ ये समझाओ, पारलौकिक बाप का परिचय दो तो उस बाप को याद करो, है ना। बुढ़ियों से भी बाबा देखो कैसे सेवा कराते। एक बार आशा दीदी सुना रहे थे पांडव भवन में, हम सब बहनों को कुछ बड़ा सेवा थी तो मेले में जाना था, तो एक बूढ़ी माता को बाहर बिठा के चले गए और उनका बोले कि एड्रेस वगैरह पूछ लेना और फिर एक दो दूसरे दिन आने के लिए बोलना। तो माता जी डर रही थी कहीं मेरे को ज्ञान ना सुनाना पड़े, मुझे तो कुछ आता नहीं है। तो वो भाई कोई वीआईपी आया तो उसने बोला आप कल आना, आज तो बहनें नहीं हैं, मुझे नहीं आता कुछ भी सुनाना। वो चला गया। दूसरे दिन भी बेचारा बहुत लगन से भागा भागा आया, दूसरे दिन भी बहनें अवेलेबल नहीं थी। उसने कहा माता जी आप तो रोज सुनते हो ना, कुछ तो आपने जो पाया वो मुझे बता दो, मेरे को भी कुछ प्राप्ति हो, मैं कितना दूर से आया हूँ, कल भी आया, आज भी मैं ऐसे खाली हाथ नहीं लौटना चाहता, आज कुछ कुछ भी दे दो वो प्रसाद समझकर मैं ले लूंगा। तो वो माता जी, जैसे बाबा ने कहा ना, माताओं को सिर्फ बाबा को याद करना आता है, उनको बताओ बाबा का परिचय देना और बाबा को कैसे याद करना। तो उसने उस भाई को सामने बिठा दिया और बहुत बाबा की याद में खोकर चेहरा इतना अच्छा, जैसे मगन अवस्था। उसने कहा भाई जी हमारा बाबा सुख का सागर, शांति का सागर, ऐसे जैसे डूब जा रही थी वो। और छोटे बच्चों जैसा ही, वो तो बहुत प्यारा है शिव बाबा, हमारा प्यार का सागर बाबा, आनंद का सागर है बाबा। वो भाई भी खो गया।
बोला माता जी ऐसा अनुभव तो मेरे को जीवन में किसी गुरु ने नहीं कराया, आप मेरे गुरु हैं, मैं कल भी आपसे ही सुनूँगा आकर के। वो बेचारी घबरा गई, अब दीदियाँ आएँगी मैं क्या सुनाऊँगी, तो दीदियों को बोला आप सुनाओ। बोले नहीं हमको तो यही माता जी हमारा प्रथम गुरु है, और वो पक्का बाबा का बच्चा बन गया। क्योंकि जो दिल से बात हम सुनाते हैं, जो अनुभव से औरों को प्राप्ति होती है, वो सुनने सुनाने से नहीं होती। सुनाने वाले बड़े अच्छे अच्छे टैलेंटेड भाई बहने हैं आजकल, वो तो दुनिया में भी टैलेंटेड हैं, लेकिन आप देखिए जिन दादियों ने कुछ लौकिक पढ़ाई नहीं की थी और उनके नैनों में इतनी रूहानी शक्ति बाबा ने भरी थी, जो उनको देख करके लोग निहाल हो जाते। हर कोई क्या कहते थे मधुबन में, हमें दादी की दृष्टि दिला दो, भले टोली मिले ना मिले, वरदान का कार्ड मिले ना मिले, पर दृष्टि में ही सब कुछ प्राप्ति का अनुभव होता। वो क्या है, जो अनुभव उन्होंने पाया वो अपनी दृष्टि के द्वारा हमें अनुभव कराते हैं। तो अनुभव बाबा कहते अभी अनुभवी मूर्त बनकर सबको अनुभव करा। अभी लोग सुनना नहीं चाहते हैं, अनुभव करना चाहते हैं। तो बाबा कहते ये बूढ़ी माताएँ तो इतना ज्ञान नहीं उठा सकती हैं, इसलिए उनको बोलो कैसे बाप को याद करना है। पारलौकिक बाप का परिचय है तो उस बाप को याद करो, तुम भक्त हो और वो भगवान है। भगवान वाच, तुम मेरे को याद करो तो तुम मेरे मुक्ति धाम में आ जाएँगे। और लोग कहते हैं ना भगवान कृष्ण है, बाबा कहते कृष्ण क्या कहेगा फिर, मैं तो कहता मेरे घर आ जाओ, मुक्ति धाम में आ जाओ। कृष्ण कहेगा मेरे वैकुंठ धाम में आ जाओगे। पहले तो निर्वाण धाम में जाना है, जरूर निराकारी बाप को याद करना पड़े, है ना। बाबा के घर जाना है पहले तो बाप को याद करना पड़े, क्योंकि घर किस लिए याद करते, घर के मालिक के लिए घर याद आता है ना, किसके घर जा रहे, वो मालिक को भी याद करना है। कृष्ण भी देहधारी हो गया, उनको याद करना गोया पाँच तत्वों के विनाशी शरीर को याद करना, ये तो भक्ति मार्ग हो गया। अब तुम बच्चे जान गए हो कि भक्ति का कितना विस्तार है। सेकंड में इस ज्ञान से स्वर्ग का वर्षा मिल जाता, दिन के बाद रात और रात के बाद दिन। भक्ति है रात ठोकरे खाते रहते हैं ना, इसलिए नाम रखा है अंधियारी रात। जानते भी हैं ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात। विष्णु के लिए क्यों नहीं कहते? क्योंकि विष्णु को ज्ञान नहीं है रात और दिन का। ये ज्ञान अभी मिलता है तुम ब्राह्मणों को।
इसलिए ब्रह्मा के लिए गाया हुआ है ब्रह्मा का दिन और रात को। ब्रह्मा ही दिन और रात को जानते, ब्रह्मा जानते हैं अभी रात पूरी हुई, दिन होना है। ब्राह्मणों का दिन और रात, ये समझने की बातें है ना। विष्णु ऐसा नहीं कहेगा हमारी रात और दिन, तुम कह सकते हो। सतयुग त्रेता ब्रह्मा का दिन, द्वापर कलयुग ब्रह्मा की रात गाई हुई है। इस ज्ञान से हम इतनी ऊंची प्रारब्ध पाते हैं, फिर ये ज्ञान गुम हो जाता है। ड्रामा में ये शास्त्र आदि भी नूंधे हुए, फिर वही शास्त्र बनेंगे जिसके लिए क्या कहते हैं भक्ति मार्ग वाले, क्या कहते, ये शास्त्र तो परंपरा से चले आते हैं। ऐसे नहीं कि धरती से कोई शास्त्र निकल कर आएंगे, बाप आकर सत्य बतलाते हैं। ये भक्ति मार्ग की सामग्री फिर से वही निकलेगी। बूढ़ी माताओं को ये भी याद करा दो, ऊंचे ते ऊंचा है शिव बाबा, जो परम धाम में रहते हैं, जहां आत्माएं रहती हैं, वो ऊंचा ठाव मूल वतन, फिर सूक्ष्म वतन। सूक्ष्म वतन में कौन रहते हैं? ब्रह्मा विष्णु शंकर। फिर स्थूल वतन में आओ तो पहले लक्ष्मी नारायण का राज्य है। जो नई रचना बाप रच रहे हैं, पतितों को पावन बना रहे हैं। कहते भी है ना, पतित पावन आओ तो जरूर सारी सृष्टि पतितों की है, उनको आकर पावन बनाते हैं। अब जो मेहनत करेंगे वही तो पावन बनेंगे, और पावन दुनिया में भी वही आएंगे। <clears throat> मूल बात है अपने बाप और घर को याद करना, बाप को भी याद करना, क्योंकि भक्ति में क्या कहते हैं, हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे। उनको ब्रह्म तत्व है ये नहीं मालूम, वो ब्रह्म को भगवान समझते हैं, ये उनका भ्रम है। बाबा कहते मेरे को और मेरे घर को दोनों को याद करना है, क्योंकि घर में कोई है तो उस घर को हम याद करते हैं। बिना किसी के कोई घर है उसको तो भूत बंगला बोलते हैं, वहां तो कोई जाना भी नहीं चाहता है ना। तो परम धाम में किसके पास जाते हैं हम? शिव बाबा से मिलने के लिए जाते। शिव बाबा के साथ वहां हमको बहुत समय रहना है।
तो बाबा कहते हैं सबको यही कहो, हे आत्माएं अब घर जाना है। लास्ट लास्ट में दीदी जी सबको यही पाठ पढ़ा करके गई कि अभी वेस्ट मत करो टाइम, बस अब घर जाना है। दीदी बोलती थी आपस में जब हम मिलते हैं ना, पहले ओम शांति कहते हैं, फिर जब बात पूरी हो जाती है फिर हम चलते हैं ना इधर अपने काम में, तो तब बोलना है अब घर जाना है। और तभी दीदी जी की स्मृति में गीत बन गया, अब घर जाना है। आदि अंत का मंत्र यही है, अब घर जाना है। अभी ये गीत कब बजाते, कोई शरीर छोड़ता है तो योग में बजा दें तो लोग हैरान हो जाते, कोई मर तो नहीं गया। क्योंकि एक बार राम श्लोक भाई बोला कि हम भी नेपाल गए तो वहां पर बजाते हैं, तो मैं एक सेंटर पर गया तो पहुंचा तो वहां पर क्लास में गीत बज रहा था, अब घर जाना है। तो मैंने सोचा कोई शरीर छोड़ दिया होगा, देखा तो ये तो उनके योग का गीत बज रहा है, है तो योग का ही, लेकिन हम लोगों ने बना दिया है जब कोई शरीर छोड़े तभी ये गीत बजाना है। तो हमको भी घर जाना है, इसलिए ये गीत सुन सकते हैं रोज कि अब घर जाना है, तो स्मृति स्थायी रहेगी, सदा तैयारी रहेगी कि अभी हमको घर जाना है, तो अनासक्त होकर रहना है, कहीं भी कोई भी प्रकार की आसक्ति ना रहे। शरीर तो सबके खत्म हो जाएंगे, आत्माओं को ले जाने आए ना बाबा, तो शरीर सबके खत्म हो जाएंगे। आत्मा के नाते सब भाई भाई हैं, ब्रदर्स हैं, फिर शरीर के नाते से भाई बहन हैं। बहुत मीठी मीठी बातें हैं, मीठी लगती ना बाबा की बातें। हम्म, सभी हाथ हिला के बताओ किस किस को मीठी लग रही बाबा की बातें, कितनी मीठी बातें हैं। तुम यहाँ कहाँ बैठे हो आप सभी, कहाँ बैठे हो? हॉस्टल में बैठे हो। तुम यहाँ के रहवासी हो। हाँ, हॉस्टल में रहने वालों को याद रहता है हम तो हॉस्टल के निवासी हैं। हॉस्टल में इसलिए रखते हैं, क्यों रखते हैं माँ बाप बच्चों को हॉस्टल में? कि बाहर का खराब संग ना लगे। और आजकल तो हॉस्टल में भी बच्चे बिगड़ रहे हैं, खराब बच्चे जो पहुंच जाते हैं वो अपना संग दोष वहां भी देते। सबसे अच्छा हॉस्टल है बाबा का, मधुबन या जहां भी बड़े सेंटर है, रिट्रीट सेंटर है, जहां सब लोग रहते हैं। बाबा कहते हैं यहाँ है वास्तव में सच्चा सत्संग जहाँ सबको मिलता है।
यहाँ तुमको निर्विकारियों का संग है, परंतु यहाँ भी कई बार देखो बाबा मम्मा दादियां हमको समझाते थे, यहाँ पर भी संग दोष से बचना, क्योंकि यहाँ भी कई व्यर्थ बातें बनाने वाले सुनाने वाले मिलेंगे, लेकिन हमें अपने पुरुषार्थ में अच्छी बातें ही लेनी है। अच्छा पुरुषार्थ करना है तो अच्छे लोगों का संग करें, जो हमारी बुद्धि को भ्रमित करते हैं, संशय बुद्धि बनाने की बातें करते, उनकी बातें सुनते हुए भी नहीं सुननी, कान बंद कर लेने, साक्षी दृष्टा होकर के रहें कि हमको ये सब चीजें काम की नहीं है, क्योंकि अब तो हमें घर जाना है, उपराम होना है, फरिश्ता बनना है, कर्मातीत स्थिति को प्राप्त करना है, तो ये बातें हमारी अवस्था को और नीचे ले आती हैं। तो कोई उन्नति की बातें करे उनका संग करना, जो इधर उधर की बातें करे बाबा कहते उनसे दूर रहो। उनसे आप मुरली के पॉइंट पूछो, देखो उनको मुरली का एक भी पॉइंट याद नहीं रहेगा, तो व्यर्थ अपने आप स्टॉप हो जाता है। अच्छा, आज तो ब्रह्मा भोजन है, हाँ, हमने तो खा लिया, आप सभी खाएंगे अभी। हाँ, सतगुरुवार भी है, दीदी जी का भोग भी है, तो बाबा कहते हैं आज ब्रह्मा भोजन है। और आपने किसको भोग लगाया? क्या बोलते हैं सभी? शिव बाबा को भोग लगाया ना। अब शिव बाबा कहता है शिव बाबा तो खाता ही नहीं, खाते तो हम हैं शिव बाबा का नाम लेकर के। अगर शिव बाबा को भोग ना लगे तो ब्राह्मणों को मिलता भी नहीं था, इसलिए हाँ बाबा का नाम लेकर के हमको तो फायदा हो जाता है ना, सबको खाने के लिए मिल जाता है ब्रह्मा भोजन। वो तो अभोक्ता है, देवताओं को ब्राह्मणों का भोजन बहुत अच्छा लगता है। बोलते हैं ना देवताएं भी तरसते थे ब्रह्मा भोजन के लिए, क्योंकि इस ब्राह्मणों के भोजन से ही देवता बनते हैं। भोजन की भी बाबा ने आज बहुत प्यार भरी सावधानी दी है कि भोजन भी पक्के योगी बच्चों के हाथ का ही खाना है। शुरू शुरू में क्या था, ज्ञान मार्ग में भी लोगों को इतना समझ में नहीं आया, पवित्र आत्माओं के हाथ का खाना मना, घर में कोई कन्या है उसके हाथ से बनवा के खा लेते थे, कोई विधवा हो गई उसके हाथ से बोलेंगे इनका तो खा सकते हो ना आप, तो ढीले हो जाते थे कई लोग, हाँ अभी ये तो विधवा है, मेरी माँ है, तो खा लेते, पर उनका योग किसके साथ है? ये देखो वो बाबा को याद करके भोजन बनाते या बाबा को भोग लगाते हैं। तो हम सबको कहते हैं, हम ऐसे नहीं कोई भी पवित्र है तो खाते, हम जिसका योग बाबा के साथ है, जो बाबा को भोग लगता है, भोग लगने के बाद हम खाते हैं। कोई भी नहीं बोलेगा हमने भोग लगाया।
पहले हमारे पास यहाँ गवर्नर थे डॉक्टर कृष्णकांत जी, तो हमेशा बोलते तो तुम तो टोली लेकर आती है, मेरे घर में तेरे को खाना पड़ेगा एक दिन। तो हमने कहा ठीक है, हम खाएंगे जरूर, पर हमारी एक शर्त है। शर्त है कि माता जी आपकी युगल अगर खाना बनाएगी तो हम खाएंगे। वो तो हो ही नहीं सकता, वो बनाएगी भी नहीं और हम खाएंगे भी नहीं। बोला बहुत होशियार है ये बच्ची, बड़ी होशियार है, खाती नहीं है, खिलाती जरूर है। इसलिए बाबा कहते तुमको देवता बनना है तो ब्रह्मा भोजन ही खाना है, क्योंकि इस ब्रह्म ब्राह्मणों के भोजन से देवता बनते, तो ब्राह्मणों के भोजन का कितना महत्व है, उनका बहुत असर पड़ता। तुम पक्के योगियों का भोजन मिले, तुम्हें अगर पक्के योगियों का भोजन मिले तो बुद्धि बहुत अच्छी हो जाए। सारा दिन शिव बाबा की याद में रहकर कोई स्वदर्शन चक्र फिराते भोजन बनाए, ऐसा योगी चाहिए। अब ये सुन करके ना, हमारे पास आज क्लास में एक भाई अड़ के बैठ गया, बाद में मैं तो अंदर आ गई, बोला कि मुझे दीदी से मिलाओ, मुझे दस दिन यहीं रह के भोजन खाना है। तो उसको कितना समझाया, आज यहाँ पर बहनें भट्टी में गई हुई हैं, दस लोग बीमार हैं, हैंड्स नहीं है। बोले नहीं आज बाबा ने बोला है पक्के योगियों का खाना है, तो मना मैं यहीं खाऊंगा, दस दिन यहीं रहूंगा आकर के। तो देखो एडवांटेज ले लेते हैं ना बाबा के महावाक्यों का भी। और बातें कुछ धारण करे ना करे, जो अपने मतलब की बातें होती है वो पकड़ लेते हैं कि भोजन यहाँ का मिले तो हम देवता बन जाएंगे ना, पक्के योगी हैं इधर। विधवा माता अथवा कुमारियां भी पवित्र होती, परंतु योगिन भी तो हो। ऐसे नहीं खा लेना किसी के भी हाथ का, योगिन के हाथ का बनाया हुआ भोजन मिले तो तुम्हारी बहुत उन्नति हो जाए। साकार बाबा भी बहुत ढूंढता था योगी आत्माएं, कौन सी बच्ची योग युक्त है, उसको बोलता था मेरा भोजन बनाओ, चाहे उसे आए या ना आए। बाबा को टेस्ट से मतलब नहीं था कि टेस्टी बनाए, बहुत अच्छा बनाए, है ना, उसमें सुगंध आए, नहीं। बाबा बोलता था योग की सुगंध, योग का टेस्ट अपने आप धीरे धीरे। कई बहनें इतना नशे से सुनाती, मैं ब्रह्मा बाबा का भोजन बनाती थी, बाबा ने मुझे फिक्स किया था। फिर बाबा के, बाबा की एक कमाल ये हमने देखी, बाबा के कोई भी कार्य में आप हाथ डाल दो, आपको कुछ भी नहीं आता होगा, वो टैलेंट बाबा दे देता है। वो नंबर वन हो जाते कोई भी काम में। अभी हम भी कई बार सोचते, हम शांति सरोवर में आए, हमको किसी को कुछ भी नहीं आता था, ना कोई इलेक्ट्रिकल वाला था, ना कोई साउंड सिस्टम को संभालने वाला, ट्रेंड तो कोई भी नहीं थे, ना कोई प्लम्बिंग वाला, ना कुछ, लेकिन सब इतने एक्सपर्ट। अभी कोई बाहर वाले आते तो बोलते भाई आपके जो टेक्नीशियन है ना, चाहे वो इलेक्ट्रिकल वाला हो, चाहे साउंड सिस्टम वाला, चाहे प्लम्बिंग, इनके जितनी नॉलेज तो हमको भी नहीं है।
तो ये तो ईश्वरीय टैलेंट है, बाबा के दिए हुए वरदानों से हमारी सद्बुद्धि बाबा बनाता है ना, बुद्धि का ताला खोल देता है। बाबा इसीलिए बोलते सिर्फ तुम हाथ पकड़ो, सहयोग का हाथ बढ़ाओ, सब काम मैं करा लूंगा, मैं हूँ करण करावन हार। तो सचमुच बाबा की कमाल देखते कि बाबा देखो बुद्धुओं को सुद्धू बना देता है, बुद्धिवानों बुद्धुओं को भी इतनी अच्छी बुद्धि दे देता है कि दुनिया के टैलेंटेड लोग भी फेल हो जाते हैं, है ना। ब्रह्मा कुमारियां छोटी छोटी बहनें भी देखो कितना अच्छा भाषण कर लेती हैं, लेकिन बाबा हम बच्चों को क्या सिखाते, दीदी देखो कभी भाषण नहीं करती थी, लेकिन भाषणा दो। अभी लोग भाषणों से खुश नहीं होंगे, लेकिन सबको रूहानी भाषणा दो। वो भाषणा कैसे दे सकते जब हम अपनी स्वस्थिति ऐसी बनाई हुई होगी, अचल अडोल हर परिस्थिति में अपनी स्वस्थिति पर ध्यान देना है। पांच सात भी ऐसे योगी बच्चे हों जो याद में रहकर भोजन बनाई, इससे तुम्हारी अवस्था बहुत अच्छी हो जाएगी, योग में बहुत मदद भी मिलेगी। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार,
हम रूहानी बच्चों, रूहानी मात पिता बाप दादा को
याद
गुड मॉर्निंग और
गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते।
thank you बाबा।
ओम शांति।
नमस्ते बाबा।
धारणा के लिए मुख्य सार है। पहला पॉइंट बाबा ने बताया, मात पिता को फॉलो करते हुए ज्ञान योग से सबकी पालना करनी है। सिर्फ खिलाने पिलाने कोई पालना नहीं कहते हैं। माता पिता को फॉलो करते हुए सबको ज्ञान और योग की पालना करनी है, उसी पालना में रहना भी है। कहाँ भी रहो, बाबा ने कहा ना, सब कुछ बाबा को समर्पित कर दिया तो जैसे हम बाबा की पालना में पल रहे हैं। ज्ञान योग में तीखा जाना है। माता पिता को फॉलो करते हुए ज्ञान योग से सबकी पालना करना है, उसी पालना में रहना है और ज्ञान योग में तीखा जाना है। दूसरा, पवित्र और योगिन के हाथ का भोजन खाना है।
पवित्र और योगिन के हाथ का भोजन खाना है। बुद्धि को शुद्ध बनाने के लिए भोजन की बहुत परहेज रखनी है। बुद्धि, क्योंकि मन बुद्धि से हम बाबा को याद करते तो बुद्धि की शुद्धि के लिए भोजन पर भी बहुत ध्यान देना, परहेज रखना है, सब जगह नहीं खा लेना। जो योग युक्त आत्माएं हैं केवल उनके हाथ से बाबा को भोग लगाया हुआ भोजन ही हमको स्वीकार करना है। वरदान है स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले, स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले सर्व खजानों के मालिक भव। सर्व खजानों के मालिक भव। विस्तार है वरदान का। आपका स्लोगन है बदला ना लो बदल कर दिखाओ। एक गीत भी है ना बाबा का, बदला नहीं लेना किसी से, बदल के हमको दिखाना है। तो आपका स्लोगन है बदला ना लो बदल कर दिखाओ, स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन। कई बच्चे सोचते हैं ये ठीक हो तो मैं ठीक हो जाऊं, मेरे साथ में जो रहता है ना साथी, ये ठीक हो जाए तो मैं तो अपने आप ही ठीक हो जाऊंगी, ये सिस्टम ठीक हो तो मैं ठीक रहूं, हमारे घर का सिस्टम ठीक नहीं, हमारे सेंटर का सिस्टम ठीक नहीं, थोड़ा अगर बड़ी बहन सिस्टम ठीक बना दे तो हम सब ठीक हो जाएंगे। क्रोध करने वाले को शीतल कर दो तो मैं शीतल हो जाऊंगी, इस खिटखिट करने वाले को किनारे कर दो तो सेंटर ठीक हो जाए। ये सोचना ही रॉन्ग है, राइट है? हाँ? ये ठीक हो जाए तो मैं ठीक हो जाऊं, सिस्टम ठीक हो तो मैं ठीक हो जाऊं, क्रोध वाला शांत हो जाए तो मैं भी शांत और शीतल हो जाऊं, ये खिटखिट करने वाले को अगर किनारे कर दो तो मेरा सेंटर भी ठीक हो जाएगा। ये सोचना ही रॉन्ग है। पहले स्व को बदलो तो विश्व बदल ही जाएगा। इसके लिए सर्व खजानों के मालिक बन समय प्रमाण खजानों को कार्य में लगाओ।
हाँ, इसलिए बाबा कहते सर्व खजानों के मालिक बन, समय प्रमाण खजानों को कार्य में लगाओ, है ना। बदला नहीं लेना है, ये ऐसा करे तो उसके साथ मैं भी ऐसा करूं। लेकिन बाबा कई बार समझाते, लौकिक में भी कहावत है, ज्ञानी की एक चुप सौ को हरा देती है, एक चुप सौ सुख, है ना। कोई क्रोध करता है तो हम तो ये बोलते हैं, कई कर्मणा सेवा में बहुत थक जाते, चिड़चिड़ापन आता है, तो मैं अपनी बहनों को बोल देती, जो भी चिड़चिड़ करे उसको बोलो तुम आज के दिन रेस्ट कर लो, कल आना। तो उनको लगता है अगर हमको रेस्ट दे देते हैं तो अच्छा है, अपने आप वो क्रोध मुक्त हो जाते कि हमको सेल्वेशन मिल गई, है ना। तो नब्ज देखना, जैसे कल भी बाबा ने कहा ना, जो पल्स देखकर ज्ञान देता है वो सही रूप से दे सकता है। जैसे डॉक्टर भी पहले दवाई देते थे पल्स देख करके, आजकल तो इतने टेस्ट लिख देते दिवाला ही निकल जाता, फिर भी बीमारी समझ में नहीं आती। और पहले तो एक हाथ को पकड़ के नस पकड़ी, एलोपैथिक वाले भी नस से ही देखकर समझ जाते थे, नाड़ी ज्ञान था। अभी तो किसी को है ही नहीं, सब अनाड़ी हो गए, है ना। नाड़ी का ज्ञान भी नहीं है तो अनाड़ी हो गए। तो इसलिए हर एक की नब्ज को समझना चाहिए, किसको कैसे खुश करें, जो अपने आप वो ठीक हो जाए, वातावरण भी ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। पर मैं ठीक रहूं तो सब ठीक हो जाएगा। स्लोगन है, सर्व शक्तियों की लाइट सदा साथ रहे तो माया दूर से ही भाग जाएगी, है ना। चोर कब भागता है? आप लाइट डालो तो चोर भाग जाता है। तो माया भी चोर है ना, जहाँ अंधेरा होता है, ज्ञान नहीं होता है हमारे अंदर, तो माया आती है। जब सब शक्तियों की लाइट सदा साथ रहेगी तो माया दूर से ही भाग जाएगी, अटैक करने बिल्कुल नहीं आएगी। ओम शांति। बाबा के महावाक्य सुने।
ओम शांति। Thank you दीदी जी। देखो दीदी जी ने कितनी रमणीकता से मुरली सुनाई, ठीक है ना, कि एक एक बात अंदर जहन में चली जाती है ना, जिस रीति से दीदी ने सुनाया है ना। तो दीदी जी, तो आपने जो हम जो फ्राइडे नाइट जो बुक रीडिंग करते हैं, तो दीदी ने भोजन के बारे में बहुत कुछ विस्तार से समझाया है, तो वो तो फ्राइडे हमने सुनाई है। तो दीदी तो अनुभव की खान है, जो तो आपने नोटिस किया ही होगा। तो अब हम दीदी जी से सुनेंगे।
तो अभी जैसे हम सुन रहे थे मुरली में कि सर्व शक्तियों की लाइट जहाँ है वहां से माया भाग जाती है। तो दीदी एक बहुत रमणीक बात सुनाते थे हमको कि हर एक के पास तो माया आती मेहमान बन करके, पर उसकी मेहमान निवाजी मत करो।
क्योंकि अगर हम किसी को, कोई आता है गेस्ट, आइए बैठिए चाय पीजिए, तो बैठा रहेगा, फिर और कुछ आएगा, फिर और कुछ आएगा, बैठा रहेगा। तो आप जब माया आए तो उसको बोलो थोड़ा बैठो, मैं अभी जाती हूँ बाबा के पास, बाबा से मिलकर बस अब भी आई, और बैठ जाओ बाबा के पास, माया बोर होके भाग जाएगी। तो बहुत सहज सहज युक्तियां दादी दीदियां हमको सिखाती थी। और हमने देखा दीदी इतना एक्यूरेट टाइम पर उठना, टाइम पर क्लास में जाना, टाइम टेबल इतना उनका एक्यूरेसी वाला था जो सीखने जैसा था। हम तो छोटे थे और मैं तब जानकी दादी के पास ट्रेनिंग किया था 71 से 72। तो दीदी को सुबह रोज मैं दादी और दीदियों को गुड मॉर्निंग करने जाती थी। तो दीदी जी से जब भी मिलने जाते थे, दीदी एक तो पूछते थे कि तू बाबा के कमरे में गई क्या? मैं बोलती थी हाँ दीदी, पर मेरे को थोड़ा लज्जा आती थी बात करने के लिए। तो बाबा से क्या बात करके आई? तो मैं चुप हो जाती थी <laughs> क्योंकि अभी मैं क्या बोलूं दीदी को, उनके लेवल की बातें तो नहीं होंगी हमारी, क्योंकि तब तो मैं 16-17 साल की थी। तो फिर मैं सोच में पड़ जाती थी। तो दीदी बोलती अच्छा आने दे तेरी दादी जानकी को, मैं बताती हूँ, इसकी डब्बी में ठिकरी है, कुछ भी बात नहीं करती है बाबा से, मेरे से भी नहीं करती है। तो फिर मैं दूसरे दिन बहुत मेंटली प्रिपेयर होके बाबा से बहुत अच्छी रूह रियान करके आज दीदी को सुनाऊंगी, उस दिन पूछते ही नहीं थी। फिर हमको वॉक में भी अपने साथ ले जाते थे, मॉर्निंग वॉक में, फिर वापस भी एकदम एक्यूरेट टाइम पर लौटती थी और बहुत स्पीड से चलती थी दीदी। देखो हमारी टीचर आने वाली है, दादी है ना, कान खींचेगी, चले चल जल्दी चलो जल्दी चलो, ऐसे करके हमको भगाते, हमको भागना पड़ता था दीदी के साथ। और मुरली में मैं बहुत दीदी के बिल्कुल समीप बैठ जाती थी, क्योंकि दीदी ना बहुत अच्छे प्रश्न पूछती थी, तो जिससे हमारा मनन चिंतन स्टार्ट होता था ये कितने अच्छे प्रश्न बनाती है दीदी। तब से मुझे भी मुरली लिखने की आदत पड़ी प्रश्न उत्तर के रूप में। तो दीदी फिर मुरली होते ही दादी दीदी सभी पहले नाश्ते पर नहीं जाते थे, एकदम सीधा सब पत्रों का जो है बाबा ने जैसे एरिया बांटे हुए थे, दिल्ली, दिल्ली से संबंधित कमरे जो बोलते हैं ना, वो दीदी जी देखते थे। दादी जी जो है इस तरफ बॉम्बे, महाराष्ट्र, बाद में तो हैदराबाद इंक्लूड हो गया, वह इतना बड़ा विस्तार नहीं था तभी। फिर कुछ पत्र शांतामणि दादी यूपी साइड में लिखना, तो दीदी का एक एनवलप मना इनलैंड लेटर में ना पीछे के पेज में पूरे प्रश्न उत्तर रहते थे, वो सबको राजू भाई भेजता था। बहुत अच्छा लगता था कि दीदी कितना अच्छे तरीके से मुरली सुनते हैं। और दीदी बीच बीच में देखती भी थी मुरली ठीक से सुन रही है या इधर उधर भी इनका ध्यान जाता है। तो मैं बाजू बैठती थी, सिर पे ऐसे मारती थी, दीदी किधर गई, क्योंकि हम कभी कभी देखते ना क्लास में कोई आया इधर उधर देखते हैं, तो दीदी दादियों का ये ध्यान रहता था जब भी हमारी आंख इधर उधर घूमती है तो एक महावाक्य मिस हो जाता है। आप सबने देखा होगा जानकी दादी को भी क्लास में ही बोल देती, दादी कितनी भी बड़ी बहन क्यों ना हो, किधर देख रही हो, तुमको बिठाने की ड्यूटी दी हुई है क्या, क्यों देख रही हो कि कहाँ गई कहाँ बैठेगी। और दीदी के अंदर परख शक्ति भी थी, कौन सी आत्मा में क्या विशेषता है, उसको किस तरह से इस यज्ञ में यूज किया जाए। हालांकि मुझे बाबा साकार बाबा को मैंने बहुत छोटेपन में पूछा था, लगभग सात वर्ष की आयु में मैंने पूछा था, बाबा मुझे सरेंडर कर लोगे क्या, मुझे ब्रह्मा कुमारी बनना है, क्योंकि मैंने बहुत छोटी आयु में लगभग तीन वर्ष नौ मास की थी मैं, 1957 में बाबा मम्मा दिल्ली में बहुत आते थे, तो मैंने सिर्फ आंख खुलते ही दादियों को और बाबा मम्मा के सिवाय किसी को देखा नहीं, लौकिक दुनिया का भी इतना ज्ञान नहीं था, तो मुझे ब्रह्मा कुमारी बनने का बहुत इंटरेस्ट था। तब बाबा ने बोला था कि अभी छोटी हो, थोड़ा पढ़ लिख करके दस क्लास तो पढ़ लो कम से कम, हिंदी इंग्लिश सिंधी भी बोला बाबा ने, मेरे को तब नहीं मालूम था सिंधी क्यों बोला, ये सब सीख के आना तो देश विदेश की सेवा करेंगे। अभी तो हम देखो दो साल से विदेशों में बहुत ज्यादा घूम लिए, जहाँ नहीं गए वहां पर भी जाके आ गए, क्योंकि ये ऑनलाइन कितना अच्छा साधन है। अभी भी कितने विदेशी कहाँ कहाँ से सुन रहे हैं। तो इस तरह से फिर दादी दीदी मेरे को बहुत ध्यान से देखते थे, परखते थे, इसकी कितनी लगन है, कितनी छोटी है। मैं हर साल जाके पूछती थी, अब मैं थोड़ी बड़ी हो गई ना, मुझे अभी समर्पित नहीं करते क्या, पता नहीं कब विनाश हो जाएगा। मुझे विनाश का ऐसा निश्चय था, 76 में पक्का बम फूटने वाला ही है, क्योंकि बाबा ने तब बोल दिया था 76 में विनाश हो जाएगा। तो अपने माता पिता को भी मैं यही बोलती थी, मुझे जल्दी बनने दो ब्रह्मा कुमारी। फिर बाबा के यज्ञ में सरेंडर होकर के भी मैं पार्टी लेकर जाती थी तो भी मुझे डर लगता था, मैं छोटी थी और उस समय पर सात आठ नौ ऐसे भी लेकर जाते थे। दादियां बोलती थी, दादी दीदी अरे कुलदीप बहुत बड़ी पार्टी लेके आई है, और क्या है यहाँ से बहुत अच्छी अच्छी मारवाड़ी माताएं, बहुत यज्ञ स्नेही, तो वो जैसे ज्वेल जैसे थे बाबा के लिए। तो एक बार कोई मेरे साथ ऐसे एक युगल और एक भाई एडवोकेट था, जाते समय उन्होंने हमारी माता जी को अपनी धारणा बता दी कि एक की थोड़ी पवित्रता का एक मास से था और एक का भोजन शुद्ध नहीं था, माना प्याज लहसुन डालते में अकेला ज्ञान में चलता, घर में कोई मेरे को बना के देने वाला नहीं, तो जबरदस्ती खाता हूँ, पर मेरा मन तो नहीं है, पर क्या करूं, मजबूरी है। लेकिन मुझे नहीं बताया था। मैं जैसे ही दादी दीदी से मिलते थे जाते ही, तो दीदी के रूम में बैठे, दादी दीदी दोनों सोफे पर बैठे थे, मैं नीचे बैठी थी उनके साथ ही। थोड़ी देर दृष्टि देती थी दादियां, उसके बाद दीदी ने कहा, जो युगल थे ना उनको पूछा, आपकी तो पवित्रता थोड़े समय की लगती है, एक मास की। तो वो दोनों युगल मेरे को ऐसा पलट के घूर के देखने लगे, इसने शिकायत लगा दी शायद। और मैं खुद आश्चर्य से देख रही थी, मुझे तो बताया भी नहीं किसी ने, और दीदी को कैसे मालूम पड़ गया। दूसरे को दीदी बोले, आपकी तो खान पान की शुद्धि नहीं है ना भाई, प्याज खाते हो? तो हाँ बोल दिया। मुझे तो बड़ा लज्जा आने लगी कि ये देखो धारणा इनकी ठीक नहीं है, और ये यहाँ आकर धारणा बता रहे, मुझे तो बताया ही नहीं। अब और भी एक दो जने थे, दीदी दीदी को ये भी अच्छा नहीं लगता था ना, माताएं इतनी इतनी चूड़ियां पहनी हुई। एक बार मेरे साथ करीमनगर की माताएं गई, वो छन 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 और पाँव में पायल, क्या है बोले ये इतना घमसान क्या लगा है, निकालो ये सब। <laughs> वो निकाल भी देती थी। फिर दाद वो लोग बाहर आके पूछने लगे, आपको इतना भी सब्र नहीं था कि एक दिन तो दादियों से अच्छे से मिलने देते, पहले दिन आते ही शिकायत लगा दी आप। मैंने बोला मैं शिकायत लगाई, मैं तो खुद आश्चर्य में थी कि आप लोग दीदी को धारणा सुना रहे, मुझे तो बताए नहीं। बोले प्रीतम बहन जी नहीं बताए? मैं बोली बिल्कुल नहीं बताए मेरे को। तब उनको भी आश्चर्य लगा कि इतनी परख शक्ति है दीदी की, कमाल है ये तो, है ना। तो दीदी फिर टेस्ट भी बहुत लेती थी, कौन कितना खान पान की शुद्धि रखता है। तो दीदी क्योंकि पहले पहले मधुबन में जो जाते थे उनको कुछ मालूम नहीं होता था क्या है, तो दीदी ने अनाउंस कराया कि सभी आओ पान सुपारी खाने के लिए।
तो सब भाग भाग के गए। हमारी दीदियां तो बोलते पान सुपारी नहीं खाना, यहाँ तो खिला रही है दीदी। तो छोटे हॉल में सब लोग इकट्ठे हुए। दीदी ने सबको पूछा हाथ उठाओ जो जो पान खाते हैं। तो पकड़े गए चोर सारे, सबने हाथ खड़ा कर दिया जो खाते थे, कि क्योंकि दीदी खिलाने वाली अभी तो बताने में क्या हर्जा है। तो अच्छा पान खाते हो, यहाँ कौन सा पान सुपारी है पता है, तो खाएंगे, कौन कौन खाएंगे? सबने हाथ खड़ा कर दिया, आप खिला रहे तो हम क्यों नहीं खाएंगे। तो दीदी ने फिर फ्रूट की प्लेट दी, बोला ये है पान सुपारी। भोजन के बाद बाबा जो है, बाबा मम्मा सबको फ्रूट खिलाते थे। आजकल तो डॉक्टर बोलते पहले फ्रूट खाओ बाद में भोजन खाओ, लेकिन दादियों ने सिस्टम बनाया था ब्रह्मा भोजन के बाद सबको पान सुपारी देना है, फ्रूट की प्लेट मिलती थी। तो इस तरह से फिर एक बार कहीं दीदी जी गए हुए थे कोई सेंटर पर, तो करंट चला गया। दीदी ने कहा कोई भाइयों की जेब में लाइटर है तो निकालो। तो एक भाई ने फटाक से निकाल के दे दिया। तो अच्छा तुम सिगरेट पीते हो, बोला पकड़ा गया ना, लाइटर क्यों रखता है भाई, हाँ जेब में, तो सिगरेट पीते हो। तो इस तरह धारणाओं के ऊपर ध्यान देना। और सप्ताह में एक बार दीदी सबका अचानक चार्ट पूछते थे, सारे सप्ताह में किसने कोई भूल की हो तो सच सच बताना, क्योंकि दीदी को सच्चाई सफाई बहुत पसंद थी। और जो कोई सच बताता था तो दीदी उनको शाबाश भी करती थी और फिर उनको कुछ सौगात भी देती थी और उनकी क्लास में प्रशंसा करते थे, ये देखो कितना अच्छा है। और दीदी के अंदर इतनी निर्माणता थी, मेरे को अभी तक याद है, मैं बहुत छोटी थी लेकिन मुझे याद है वो बात, अभी तक वो सीन मुझे याद भूलता नहीं है, क्योंकि दादियां भी नीचे पट में बैठ करके मुरली सुनती थी, सबसे फ्रंट में दीदी थी। कोई एक सेंटर से बहुत अच्छा भाई आया हुआ था जिसकी धारणा बड़ी अच्छी थी। किसी एक विशेषता के कारण बाबा ने मुरली में उसकी विशेषता को देखकर कहा, दीदी सुन रही हो, ये विशेषता का स्पेशलिस्ट ये भाई है, आप दिन में कभी टाइम मिले ना इस भाई के साथ बैठ करके रूह रियान करना, इसका गुण सीखना। देखो सभा में अगर हमें कोई अगर बोल दे कि तुम जाओ उसके पास जाकर गुण सीखो तो हमारा तो हालत खराब हो जाए। दीदी ने कहा जी बाबा, इतने निरहंकारी, इतना डाउन टू अर्थ कि बाबा जो कहे सत वचन, फीलिंग प्रूफ थी दादियां। अभी देखो आजकल तो फीलिंग का फ्लू बढ़ता रहता है, तब दादियां क्लास भी कराती थी, फीलिंग फ्लू की बीमारी है, अनुमान लगाना कैंसर की बीमारी है, और मोटी बुद्धि महीन बुद्धि की बातें सुनाती थी दीदी दादी दोनों भी कि मोटी बुद्धि वाले क्या करते हैं, सूक्ष्म बुद्धि वाले क्या करते हैं। मोटी मोटी बातों पर पकड़ लेते, लेकिन ज्ञान की गहराई क्या है, सूक्ष्मता क्या है, उसको नहीं पकड़ पाते। जितना आत्मिक स्थिति में स्थित होकर हम मुरली सुनेंगे तो मुरली का सारा रहस्य, सारा सार हमारे जीवन में आ जाता है। क्योंकि गीता सुनने वाले बहुत है, सुनाने वाले भी बहुत है, लेकिन गीता का सार हमारे जीवन में हो उससे तो बाबा की प्रत्यक्षता होगी। तो हमको दीदी ने जो है ना, एक बार मेरे ऊपर बहुत भारी परीक्षा आई हुई थी, और मेरे लौकिक फादर ने भी उसी समय उनको लंग का कैंसर हो गया था तो शरीर छोड़ा, उनकी आयु भी 48 और मेरी तो बहुत छोटी आयु थी उस समय 22 या 23। परीक्षा ऐसी थी कि कभी मैंने जीवन में नहीं सोचा कि ऐसा भी बाबा के घर में परीक्षा हो। तो मेरे को उस समय बहुत ऐसा लग रहा था कि अभी एक बाबा के सिवाय मेरा कोई भी नहीं है। मैंने इस जीवन में तो बचपन से बाबा का ज्ञान सुना है, कोई ऐसी छोटी मोटी ऐसी सीरियस भूल नहीं की होंगी जिससे बाबा का इज्जत जाए या बाबा की बदनामी हो जाए। ऐसी परीक्षा क्यों आई है, मन ही मन में अपने आप से पूछ रही थी। फिर अव्यक्त बाप दादा पर्सनल मिलते थे और उस समय बाबा छोटे हॉल में मिल रहे थे। तो मेरे को इतना अंदर से मैं इमोशनल हो गई बाबा को देखकर, फर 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 गंगा यमुना बहने लग गई। और मेरे में संकोच की बीमारी थी, मैं किसी को कुछ बोलती नहीं थी, माना दिल में कुछ है तो सुना दूं, वो मेरे को नहीं आता था कि दादी दीदी को अपनी प्रॉब्लम सुना दूं या समाधान ले लूं या पूछूं मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, क्या हुआ, कुछ नहीं। मैंने ऐसे ही दिल से बाबा को कहा कि बाबा अगर आपको ऐसा लगता है कि ये बच्ची काम की नहीं है, मैं सच्चे दिल से कहती हूँ बाबा आप मुझे सभा में सजा दो, गेट आउट, मैं चली जाऊंगी, लेकिन आपको नहीं छोड़ूंगी बाबा, मैं आपके बिना तो नहीं रह सकती। आप यज्ञ से भले निकाल दो, मैं कहीं भी जंगल में तपस्या करूंगी। मन ही मन आंसू भी बह रहे थे और मैं बाबा से मन से बात कर रही थी, मुख से नहीं। तो बाबा ने बड़े प्यार से मेरा हाथ जोर से पकड़ा। मुझे इतना करंट अनुभव हुआ, बाबा इतनी शक्ति दे रहा है, और बहुत प्यार भरी दृष्टि। मेरे बाबा के इस तरफ दीदी और इस तरफ दादी भी वो सीन देख रहे थे।
फिर बाबा ने मुझे दो प्रश्न पूछे, बच्ची एक बल एक भरोसे वाली हो? मैंने सिर हिलाकर सहमति दी, जी बाबा। और बाबा ने कहा, बच्ची सच्चे दिल पर साहेब राजी है, ये अनुभव कर रही हो? मैंने कहा, जी बाबा। बस ये दो वरदानों ने मुझे इतनी शक्ति भर दी कि अगर भगवान को मेरी दिल सच्ची लगी और मुझे क्या चाहिए, अगर एक का बल है मेरे साथ, एक पर ही मेरा भरोसा है, तो मुझे दुनिया की कोई भी शक्ति हिला नहीं सकती है। मैं तब से अचल अडोल हो गई। बहुत बड़ी बड़ी परीक्षाएं आती रहती हैं, आप समझते हैं ना, पढ़ाई है, बाबा तो रोज बोलता है जब तक पढ़ना है परीक्षा तो लास्ट तक आती रहेगी। परीक्षा नहीं आई मना हम ठीक से नहीं पढ़ रहे और हमारी उन्नति नहीं हो रही है। प्रमोशन तभी होती जब कोई बड़ा एग्जाम पास करता है। तो दो एग्जाम थे, एक तो स्टूडेंट दो पार्टी, क्योंकि फादर चले गए, एक बहन को ये ईर्ष्या थी, इसको इतना प्यार दादियों का मिलता है, इतना इसको सम्मान है, तो छोटी सी, और मेरे को भी कभी नहीं मिला है, तो उसने दो ग्रुप बना दिए। और मुझे वो सब ज्ञान नहीं था, ये ग्रुपिज्म क्या होता है क्या नहीं, कुछ मालूम नहीं था। इनोसेंट क्लीन स्लेट स्लेट बोलते हैं ना, क्योंकि बचपन से आ गई, कुछ पॉलिटिक्स मालूम नहीं। मैं तो बाबा के घर में आई, बस बाबा की बन गई। फिर जब लास्ट में जिस दिन विदाई होती थी तो दादी दीदी एक एक को गोद में लेकर बादाम इलायची मिश्री गोसुन कमसुन की टोली देते थे और गीत बजते थे, तेरी दुनिया से दूर चले होके मजबूर, या भगवान तेरे घर का श्रृंगार जा रहा है। दो तीन गीत बजते थे, तब तक हम दृष्टि लेते थे दादी दीदियों से। उस समय मेरे मन में आया सिर्फ बाबा मेरी तरफ है। उस समय कुछ एक बहन ने ऐसा चक्रव्यूह बनाया कि मना ये कोई काम की नहीं है, सब मेरी तरफ है, इसकी तरफ कोई भी नहीं है। तो मैंने बोला बाबा ये दादी दीदी भी मेरे को नहीं पहचाने, आपने पहचाना। तो दीदी ने बहुत प्यार से मेरे को इतना नजदीक गले में लगा के कहा, मैं तेरी तरफ हूँ। दादी को लोगों ने सिखा दिया तो सिखावट में आई, तेरी परीक्षा बहुत भारी हुई कुलदीप, लेकिन मैं वो वरदान भी नहीं भूल सकती। दीदी ने कहा, और वो वरदान मैंने अनुभव किया अपने जीवन में। दीदी ने कहा, क्योंकि उस समय हमारा जो भी था मेला हुआ था, पैसा सोना जो मिला, मैंने हिसाब भी नहीं देखा। मैं फादर विशाखापट्टनम थे, सारी फैमिली हम चले गए। उस बहन ने पूरा इधर पहुंचा दिया मधुबन में। मैंने तो भी नहीं पूछा क्यों पहुंचा है, चलो मधुबन में गया, खुशी की बात है, लेकिन परीक्षा होगी साथ में ये नहीं मालूम था। तो दीदी ने कहा, कुलदीप इसी जन्म में तुझे बाबा तेरे ऊपर लक्ष्मी छम छम बरसेगी, तेरे पैरों के नीचे घी दूध की नदियां बहेंगी। सचमुच आज हम देख रहे हैं हमारे बाबा ने इतना हमें प्यार से पालना दी है, इतना सुंदर रिट्रीट सेंटर, क्योंकि परीक्षा का फल ही है ये त्याग, तपस्या, सेवा, जो कि वो व्यर्थ नहीं जाती है। थोड़ा पेशेंस रखने की आवश्यकता है। मैंने कभी अधीरे होकर ये नहीं सोचा छोड़ो ये यज्ञ को, छोड़ो यहाँ से चले जाओ। हमने बाबा को प्रण किया, मरेंगे मिटेंगे पर हटेंगे नहीं। और दादी दीदियों की पालना तो गजब की थी, क्योंकि दीदी जब योग कराती थी मुझे इतना अच्छा लगता था, घंटों भी बैठ जाएं हिलने को दिल नहीं करता था, इतना उनके नैनों से जो शक्ति मिलती थी वो दृष्टि आज भी हम भले दादी दीदियों के फोटोग्राफ्स ही हैं, लेकिन हमने क्योंकि चैतन्य में देखा है, आज भी हम दीदी को देख रहे थे तो ऐसा लग रहा था दीदी कितना प्यार से मुझे निहार रही है, कितनी शक्ति मुझ आत्मा में भरी। क्योंकि मैं जब जानकी दादी के पास रही बहुत छोटी थी, मेरे को लगा मैंने कुछ नहीं सीखा, लेकिन अभी मैं अनुभव करती कि आत्मा के अंदर रिकॉर्ड होता रहता है। जो बातें दादी सुनाती थी आज मैं वो प्रैक्टिकल में धारण करके अपने छोटी बहनों को सिखाती हूँ कि ऐसा रहना चाहिए। जैसे एक साधारण सी बात, एक बार दादी के साथ मैं बैठी थी, जानकी दादी हमेशा गाड़ी चलाने वाला अपना भाई हो वो पसंद करती, ताकि हम रूह रिहान करें, और निमित्त बहन को जरूर साथ में बिठाती है। तो वो लोग अपना एक कोई स्कूल की लैंड दिखाने जा रहे थे कि तब कोई अपना रिट्रीट सेंटर भी नहीं था, तो चलो दादी वहां पर कुछ ऐसा बनाएं जो आप आए महारथी तो एक सुंदर सा गेस्ट हाउस बनाएंगे। दादी ने कार में बैठे बैठे पूछा ये कौन सा एरिया है? तो मैंने कहा दादी ये जुबली हिल हैदराबाद में आता है, ये जुबली हिल एरिया। अच्छा तू समझती है तेरा है? <laughs> मैंने कहा नहीं दादी <clears throat> माफ करना, अगर आपको ऐसा लगा है तो मैं माफी मांगती।
मेरा कान भी खींच सकते आप, दादी हमेशा मेरा कान खींचती थी, मुझे अच्छा लगता था, बड़ी दादी भी खींचती थी, दीदी भी, जिसका मेरे हाथ में कान है ना तो उस पर मेरा प्यार है समझो। तो बस दादी मेरा कान भी आपके हाथ में खींच लो, मेरा वो भाव नहीं था। तो नहीं, दादी ने फिर बड़ी गुह्य बात सुनाई कि देखो कुलदीप, जो ये सोचता है ना ये मेरा एरिया है, यहाँ से यहाँ तक मेरा एरिया है, वो कभी बेहद विश्व का मालिक नहीं बनेगा, राजा नहीं बनेगा। राजा का सब कुछ होता है, राजा ये नहीं सोचता मैं इतने एरिया का हूँ, इतनी बाउंड्री मेरी है। मुझे बहुत अच्छा लगा, ये प्रजा क्वालिटी है जो कहता है ये मेरा एरिया वो मेरा, राजा का सब कुछ है, हम सारे विश्व के मालिक बनने वाले हैं। मैंने कहा तो एक बार जब आप सबको पता होगा, यहाँ जब केवी के राजू की सेवा, इंडस्ट्रियलिस्ट की सेवा हुई, तो सब दादियां वहां जाने लगी। थोड़ा सा मुझे ऐसा फील हुआ कि हम इतना सालों से तपस्या किए, दादियां, छोटा सा हमारे घर में गीता पाठशाला थी तो भी आती थी, दो दो तीन तीन दादियां। अभी तो बड़े लोग आ गए तो वहां जाने लगे। तो मैं हमेशा एक माना बड़ी दादी से बहुत फ्रीली बात करती थी, फिर जानकी दादी के पास रहने के बाद मैं जानकी दादी के पास ही जाती थी दिल का हाल सुनाने। दादी फिर मुझे दीदियों की तरफ, दादियों की तरफ बढ़ा देती थी। तो मैं दादी को बोली मेरे को बहुत फील हो रहा है ऐसा, मेरे को मालूम है आपको अच्छा नहीं लगेगा, मुझे मालूम है, वो भी मालूम है मेरे को, लेकिन मेरा मैं फीलिंग सुना रही हूँ। क्योंकि दादी मेरे को पूछती थी क्या पुरुषार्थ कर रही, क्या वीगन है, बताओ कैसी स्थिति है, तो मैं बता देती थी साफ साफ। दादी ने कहा देखो कुलदीप, हमें हैदराबाद माना तुम ही याद आती हो, तुम्हारे लौकिक माता पिता याद आते, अभी कोई भी हो एक्स वाई जेड उनको हम याद नहीं करते, और तुम कौन सा योग करती है? तो मैंने बोला राजयोग। तो राजा थोड़ी प्रजा से योग लगाता है, राजा अपनी राजाई की सीट पे बैठता है, प्रजा अपने आप आती है। तो प्रजा तेरे पीछे आएगी, अगर तू राजाई के नशे में रहेगी ना, प्रजा के पीछे नहीं भागना। तब से मैं अपनी बहनों को बोलती यह एरिया लेने दो, जो भी लेता है खोलने दो, हमारी प्रजा बन जाएगी। कोई भी बनाए तो क्या हुआ, प्रजा ही तो बनाएंगे और वो बाबा का ज्ञान देंगे, बेहद में रहो। तो दादी दीदियों से हमने यही सीखा, सब हदों से निकल करके। कोई भी ये नहीं बोलता था ये दादी दिल्ली की है, ये दादी पूना की है, ये दादी बॉम्बे की है, लेकिन हर एक के दिल से क्या निकलता है, जैसे मेरा बाबा है ऐसे मेरी दादी। मुझे तो ऐसा लगता है सब दादियां मेरी हैं और सारा विश्व हमारा है, हम सारे विश्व के लिए हैं। कोई ऐसा हमारे लिए भी नहीं कहे ये तो सिर्फ हैदराबाद की है, नहीं, हम सारे विश्व के मालिक बनने वाले, सारा विश्व, आज बाबा ने कहा ना, सारा हमारा ईश्वरीय परिवार है, कुटुंब है। तो ऐसे दादी दीदियों ने हमें बहुत इकोनॉमी भी सिखाई।
क्योंकि शुरू शुरू में दादी दीदियाँ हैं ना, हमारे पीछे पीछे घूमती थी कि कौन क्या करता है, क्या करते क्लास के बाद ये लोग किधर जाते हैं, कपड़े धो रहे, उनको मालूम होता था। मैं एक दिन कपड़े धो रही थी, मुझे तो धोना नहीं आता था पहले, तो बहुत सारा रिन सोप लगा करके, सर्फ भी बहुत सारा डाला हुआ था, और मैं रिन सोप लगा करके उसको ब्रश कर रही थी, खूब सारी झाग जा रही है। दादी दीदी दोनों मेरे पीछे खड़े थे, मुझे नहीं मालूम। तो बड़ी दादी ने ऐसे, ए कितना वेस्ट कर रही है। <laughs> मैं बोली तो क्या करना, वो नाली में ही जाएगा ना। तो बोला नहीं ऐसा नहीं कर, इसको निचोड़ के एक बकेट में और थोड़ा थोड़ा लगाना जहाँ दाग है। अरे हम लोग कितना इकोनॉमी से चले, तुम लोग तो बच्चियाँ देखो नाली में बाहर है, यहाँ तुम वो बकेट में रखेंगे ना उसमें पोछे के कपड़े धुल जाएँगे, उससे फर्श धुलाई हो जाएगा। तो ऐसा मना वेस्ट को बेस्ट करना। तब से हमने इकोनॉमी भी सीखी। जानकी दादी बोली तुम लोग कितना साबुन क्या करते हो, इतना रगड़ते हो, इतना रगड़ते हो, कितना साबुन खत्म करते हो शरीर के लिए भी। हम बोले हम ऐसा ऐसा लगाते साबुन ना। दादी ने बोला हमको बाबा ने सिखाया साबुन को ऐसे हाथ में लेना, ऐसा लगाना। एक छह महीना हमारी एक सोप जो है चलती थी, तो तुम लोग तो एक महीने में एक उड़ा देते हो। तो तब से दादी से ये भी सीखा हमने कितना इकोनॉमी, क्योंकि जो यज्ञ की इकोनॉमी करता है उसके संकल्पों की इकोनॉमी ऑटोमेटिक होती है। जो स्थूल को वेस्ट करता है उसका सूक्ष्म में भी वेस्ट जाता है। तो इसलिए हम दीदी के लिए क्या कहें, दीदी का हमारे लौकिक परिवार से भी बड़ा स्नेह था। जब शुरू शुरू में हमारे लौकिक माता जी को और पिताजी को विशेष फादर के अंदर बहुत समर्पण भाव था, तो उन्होंने कहा कि अभी सब कुछ अपना अर्पण कर दो बाबा को। तो बाबा मामा ने कहा नहीं, छोटे बच्चे हैं, प्रवृत्ति वाले हो, जाना आना पड़ता है, तो सारा जेवर नहीं उतारो। दीदी को दिया, दीदी ने भी पहले तो मना किया, फिर दीदी को बोला दीदी हम कभी भी, मम्मा ने भी बोला बहुत माया आएगी, कम बात मत समझो कि सब सर्वस्व अर्पण करना, फिर कुछ थोड़ा भी ऊपर नीचे हुआ यज्ञ में तो फिर वो संशय का संकल्प आना कि अरे मैंने सब कुछ दे दिया, मेरे साथ क्या हो रहा है। परीक्षाएँ बहुत आएँगी मम्मा ने कहा, तो भी दोनों ने कहा कि नहीं मम्मा, जो भी परीक्षा आएगी हमें कभी ऐसा संकल्प नहीं आएगा कि बाबा ने हमारे साथ अन्याय किया है। और उस समय हमारे लौकिक पिताजी क्योंकि मिलिट्री में थे तो युद्ध में भी जाना था, और बाबा ने उस समय हमारे माताजी को कहा बच्ची अगर बच्चा युद्ध में मर भी जाएगा ना, गोली भी लग गई तो तुम बच्चों सहित मेरी हो। उस समय सब दादियाँ जो है वहाँ पर रजौरी गार्डन में रहते थे दादी दीदी ऑलराउंडर दादी, इतना प्यार से पालना दी हमको। हम तीनों छोटे छोटे थे भाई बहने, एक एक साल एक साल दो साल का फर्क था तीनों में, लेकिन बहुत प्यार से पालना दी। और उनको ऐसा मैसेज भी आ गया कि आपके हस्बैंड की डेथ हो गई, गोली लग गई। तो थोड़ा शौक में आ गए कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमारे लौकिक पिताजी तो उमंग में आकर के सोना चांदी लैंड बैंक बैलेंस सब खाली कर दिए, पूरा बाबा को बलिहार। उस समय एक संकल्प आया, अगर घर वालों ने धक्का लगा दिया और यहाँ से भी धक्का लगा तो कहाँ जाऊंगी। तो बारह घंटे के बाद जिस भाई ने टेलीग्राम दिया था उनको हमारे पिताजी दिखाई दिए। बोला अरे यार मैंने तो तेरी वाइफ को टेलीग्राम दे दिया कि तू चला गया, क्योंकि एक सरदार को गोली लगी थी, तो मैंने सोचा शायद तू ही है। बोले नहीं यार तू तो गड़बड़ कर दिया, वो तो रो रो के मर जाएगी, तीन बच्चे हैं मेरे छोटे छोटे। फिर उन्होंने कहा मैं सेफ हूँ। तो इस तरह से बहुत परीक्षाएं लौकिक अलौकिक सब प्रकार के पेपर आते हैं और आएंगे भी, पर पेपर से कभी घबराना नहीं, क्योंकि दादी दीदियों ने भी बहुत पेपर पास किए। आज देखो सबके दिलों में वो बसती हैं। हम उन दादी दीदियों को याद करके अपना सौभाग्य समझते हैं कि हमें उनकी पालना मिली, ऐसा प्यार मिला, ऐसी दृढ़ता हमारी उन, हमारे में उन्होंने भरी, जो आज हम आपके सामने है ना उदाहरण के रूप में, एग्जाम्पल के रूप में है कि वो पालना क्या है जो हमें इतनी शक्ति भरी, जो छोटेपन में भी हमने पेपर पास कर लिए। बहुत लोगों ने हमें हिलाया, कहा कि तुम चली जाओ, पढ़ लो, कुछ जिंदगी बना लो, यहाँ कुछ नहीं कदर है। मैं नहीं है तो नहीं सही, भगवान को मेरे साथ प्यार है और मेरा प्यार उससे हो गया, मैं दूसरे को वर नहीं सकती, मैं कहीं भी नहीं जाऊंगी, मरूंगी मिटूंगी, बाबा की बनकर रहूंगी। और बाबा को मैंने ये भी कहा हुआ है, बाबा मेरी कोई ऐसी एक्ट नहीं होगी जिसमें आपका नाम बदनाम हो, मैं आपका नाम बाला करने वाली बनूंगी। तो बाबा ऐसे विशेष सेवाएं भी यहाँ से ऑटोमेटिक करा रहे हैं, बड़े-बड़े लोग आ रहे हैं जिनको हम आमंत्रित भी नहीं कर रहे, लेकिन वो अपने आप आ रहे हैं। और वो भी यही कह रहे कि ये स्थान इतना अच्छा है, यहाँ बहुत ऊंचे से ऊंची सेवा हम कराना चाहते हैं, यहाँ से हम पूरे ग्लोब में है ना आप आपके साथ मिलकर ऐसी सेवा करेंगे, जय जयकार हो जाए। तो हमको यही लगता है यही बाबा मम्मा और दादियों की पालना और उनके वाइब्रेशन है इस धरती को, और सारा सब दादियाँ यहाँ आकर के गई है, तभी हमको लगता है हैदराबाद सिंध और हैदराबाद दक्षिण, क्योंकि बाबा ने एक बार अव्यक्त बाप दादा ने हमें वरदान दिया था पूरे परिवार को, हैदराबाद सिंध में स्थापना हुई, अंतिम कार्य हैदराबाद दक्षिण वालों को करना है। तो मुझे लगता था शायद विनाश के लिए बोले, तो एक बार जगदीश भाई को पूछा तो बोले नहीं, प्रत्यक्षता ये हैदराबाद से होगी। तो हमें बहुत खुशी है कि आप सब भी हमारे साथ मिलकर के हम सब बाबा को इस ग्लोब में बाबा की प्रत्यक्षता करेंगे, अपनी स्वस्थिति को मजबूत बना करके। ओम शांति।
तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा जो दिया तूने, लौटा जो दिया तूने, चले जाएंगे जहां से हम, चले जाएंगे जहां से हम, तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। बहती नदी की चंचल लहरें, कागज की एक नाव, कागज की एक नाव, धीमे धीमे भर जाएंगे पतवारों के घाव, के घाव उतरेंगे किनारे भी, उतरेंगे किनारे भी। तेरी मर्जी से रजा से हम, तेरी मर्जी से रजा से हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। रूप से अपने बेगाना है, भटक रहा है मन, भटक रहा है मन। कब से रास्ता देख रहा है, एक खाली दर्पण, एक खाली दर्पण। मिलवा दे हमें हमसे, मिलवा दे हमें हमसे। यही मांगेंगे खुदा से हम, यही मांगेंगे खुदा से हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है। तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। लौटा जो दिया तूने, लौटा जो दिया तूने, चले जाएंगे जहां से हम, चले जाएंगे जहां से हम। तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है।